हेलो एवरीवन, चलिए आगे बढ़ाते हैं अपना चैप्टर प्रेपोजिशन। हमारा चैप्टर चल रहा है कौन सा? प्रेपोजिशन। अब तक हमने पढ़ा, हमने इसका पूरा कंसेप्चुअल एनालिसिस किया, कंसेप्चुअल एनालिसिस है ना। हमारा जो पार्ट वन है वीडियो नंबर थर्टी, उसमें हमने इसका पूरा बेस तैयार किया था। हमने बताया था कि प्रेपोजिशन क्या होते हैं, प्रेपोजिशन का फंक्शन क्या होता है, प्रेपोजिशन यूज़ क्यों किया जाता है, ये पूरे चैप्टर का बेस है। फिर उसके बाद हमने प्रेपोजिशन का पार्ट सेकंड बनाया था, ये वीडियो नंबर थर्टी वन थी। इसमें हमने 80 प्लस प्रेपोजिशंस को समझाया था, उनके मीनिंग, उनके आपसी डिफरेंसेस बिल्कुल क्लियर किए थे। उसके बाद पार्ट थर्ड और पार्ट फोर्थ, इनमें हमने किया था, ये थर्ड पार्ट है और ये आपका फोर्थ पार्ट है। ये हमने आपको बताया था इसमें कि फिक्स्ड प्रेपोजिशन को कैसे पढ़ा जाना चाहिए। इन दोनों वीडियोस के माध्यम से हमने आगे का रास्ता क्लियर किया था कि फिक्स्ड प्रेपोजिशन कितने रिलायबल होते हैं और इन्हें कैसे पढ़ा जाना चाहिए। दोनों ही बहुत अच्छी वीडियोज हैं बच्चों। उसके बाद पार्ट नंबर फाइव, इसमें हमने एलिप्सिस बताया था आपको कि प्रेपोजिशन में एलिप्सिस किस तरह से किया जाता है और कब नहीं किया जा सकता है। ठीक है, इन पांचों के लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल हैं। आज हम जो बात करने वाले हैं, आज है निमोनिक्स। निमोनिक्स कहते हैं बच्चों याद रखने की टेक्निक। जहां निमोनिक्स की बात आती है वहां बहुत ज्यादा लॉजिक या कॉन्सेप्ट काम नहीं करता है। जैसे एक लाइन आपने सुनी होगी कि फैशन के इस दौर में गारंटी की इच्छा ना करें, उसी तरह से बच्चों निमोनिक्स में आप बहुत ज़्यादा लॉजिक पे ध्यान ना दें। यहाँ तो बस एक कोशिश की गई है कि कुछ ट्रिक्स के माध्यम से, कुछ दोहों के माध्यम से, पोइट्री के माध्यम से आपको कुछ प्रेपोजिशंस याद रह जाएं। और दरअसल ये जो आगे मैं दोहे करा रहा हूँ, जो पोइट्री में करा रहा हूँ, ये मैंने हाई स्कूल के बच्चों के लिए कभी तैयार किए थे, लेकिन बहुत ही फ़नी हैं, बहुत ही अच्छे हैं, इनसे का, काफ़ी चीज़ें याद रह जाती हैं, इसलिए मैं आपको ये करा रहा हूँ। और आपको कंसेप्ट बेस पे पढ़ना है, आपको इसका लॉजिक पढ़ना है, तो इन पांचों के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल रहेंगे। इसके आगे एक प्रेपोजिशन का चैप्टर और आपको मैं कराऊंगा, जिसको मैंने बोला था फिफ्टी फिफ्टी, है ना। इसमें मैं पचास प्रेपोजिशंस ऐसे ला रहा हूं आपके लिए जो किसी भी एग्जाम में आपके लिए बहुत ज़्यादा खास हैं, है ना। ये हम करेंगे, लेकिन फिलहाल कुछ छोटी-छोटी वीडियोज़ के माध्यम से मैं आपको निमोनिक्स दिखाता हूं, कुछ ऐसी ट्रिक्स दिखाता हूं जिनसे प्रेपोजिशंस याद रह सकते हैं।
दरअसल ये चैप्टर ही ऐसा है, इसे कई एंगल से पढ़ना पड़ता है, इसमें कॉन्सेप्ट भी समझना पड़ता है, इसमें एनालिसिस भी करना पड़ता है, इसमें प्रेपोजिशंस के मीनिंग भी समझने पड़ते हैं और फिक्स्ड प्रेपोजिशंस भी पढ़ना मजबूरी बन जाती है। और ये निमोनिक्स भी उसी का एक पार्ट है कि किसी तरह से हमें कुछ चीज़ें याद रह जाएं। तो आइए बढ़ते हैं हम अपने आज के दोहे की तरफ। तो ये है स्टूडेंट्स हमारा पांचवा दोहा। अब इसे दोहा कहेंगे या दोहे का बाप कहेंगे, भाई छह लाइन का है ये तो, दो दो चार और दो छह लाइन का है और इतने सारे वर्ड्स हैं जो इनको कवर करता है। एक एक करके देखते हैं किस तरह से ये कवर करता है। दोहा है आपका पूरा, मरे जले रहे सावधान, रखे शौक और मान, शेखी मारे दोष लगावे, चढ़ती खूब थकान। वंचित रहकर करे तमन्ना, हो मन में विश्वास, हो शर्मिंदा रिहा हुआ हो या फिर बैठ निराश। कम पैसों में काम चलावे, रखे हृदय में खौफ, यदि छुटकारा पाना हो तो काम में आवे ऑफ। इन सारे वर्ड्स के बाद जनरली आप ऑफ लगाते हैं और वो मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ, फिक्स्ड प्रेपोजिशन जैसी कोई चीज़ होती नहीं है। पोजीशन बदलते ही, सिचुएशन बदलते ही, कॉन्टेक्स्ट बदलते ही प्रेपोजिशन बदल जाया करते हैं। लेकिन ये निमोनिक्स है जहाँ पर हल्के फुल्के अंदाज में आपको ये प्रेपोजिशन सीखने हैं। देखिए मरे, तो ये हो गया die of a disease. Die के बाद इन भी आता है, भाई कोई एक्सीडेंट में मारा गया, कोई युद्ध में मारा गया तो डाई इन आएगा, फिर ऑफ थोड़ी आएगा। डाई के बाद फ्रॉम भी आता है, डाई के बाद ड्यू टू भी आता है। फिलहाल बीमारी से अगर कोई मरता है तो आप ऑफ लगाते हैं। He died of cholera, he died of pneumonia, ठीक है। उसके बाद है जले। जले का मतलब ईर्ष्या करना, जेलस ऑफ, एनवियस ऑफ, दोनों के बाद आप क्या लगाते हैं? ऑफ लगाते हैं। डाई के बाद of, jealous, envious. She is jealous of your success, वो तुम्हारी सफलता से जलती है। He is envious of us, वो हमसे जलता है, ठीक है। मरे जले। अब हुआ रहे सावधान। सावधान रहने के हैं beware of, aware of, conscious of, तीनों का मतलब सावधान होना। हम कहें कुत्तों से सावधान, बिवेयर ऑफ डॉग्स। अजनबियों से सावधान, बी अवेयर ऑफ स्ट्रेंजर्स। व्यक्ति को अपनी कमजोरियों का एहसास होना चाहिए, ये one should be conscious of one's weaknesses. मरे जले रहे सावधान। रखे शौक और मान। देखिए शौक, fond, I am fond of music, मुझे संगीत का शौक है। I am fond of teaching, मुझे पढ़ाने का शौक है। फॉन्ड के साथ आप ऑफ लगाते हैं। मान, I am proud of you, मुझे आप पर गर्व है, मुझे आप पर मान है। तो ये हो गया मरे जले रहे सावधान, करे शौक और मान। शेखी मारे दोष लगावे, चढ़ती खूब थकान। शेखी मारे, Don't boast of your wealth, अपनी दौलत की शेखी मत मारो। He is boastful of his body, वह अपनी बॉडी की बहुत ज़्यादा शेखी मारता है, अपनी मसल्स की बहुत ज़्यादा शेखी मारता है। शेखी मारे, दोष लगावे, ये तीनों के तीनों आपके दोष लगाने वाले हैं। ब्लेम, एक्यूज, कॉन्विक्ट। किसी पर हम दोष लगाते हैं, किसी, किसी को ब्लेम करते हैं, एक्यूज करते हैं, तो तीनों के बाद आप ऑफ लगाते हैं। He was accused of murder, लेकिन आप जानते हैं कि चार्ज के साथ विद आता है, है ना। इन तीनों के साथ आप ऑफ लगाते हैं, लेकिन चार्ज के साथ विद आता है। He was charged with murder. चढ़ती खूब थकान, टायर्ड, वियरी, एग्जॉस्टेड, सिक, थकना, पकना, तंग आ जाना। I am tired of playing, मैं खेलते खेलते थक गया हूँ। He is weary of riding, वह घुड़सवारी करते करते थक गया है। मैं तंग आ गया हूँ तुमसे, I am totally sick of you, है ना, तंग आ गया हूँ। तो आप किसी से तंग आ जाते हैं, sick of someone, sick of something, ठीक है। चढ़ती खूब थकान। वंचित रहकर करे तमन्ना, वंचित रहना devoid of something, deprived of something, ठीक है, किसी से वंचित रह जाते हैं, वंचित रहकर करे तमन्ना, डिजायरस, एम्बिशियस, कोवेटस, तीनों का मतलब है तमन्ना करना, इच्छा करना। He is desirous of more and more wealth, उसे ज्यादा से ज्यादा पैसा चाहिए, है ना। वंचित रहकर करे तमन्ना। हो मन में विश्वास, hopeful, sanguine, confident, sure, certain, assured, convinced, यहां तक के सारे शब्द हैं जिनका मतलब होता है विश्वास होना, अपने मन में पूर्णता आश्वस्त होना कि ऐसा हो जाएगा, आत्मविश्वास से भरा हुआ होना। I am sanguine of your success, मुझे तुम्हारी सफलता पर पूरा भरोसा है। I am sanguine of your success, ठीक है। तो यहां तक के आपके हो गए विश्वास वाले। तो ये हो गया वंचित रहकर करे तमन्ना, हो मन में विश्वास। हो शर्मिंदा रिहा हुआ हो, शर्मिंदा अशेम्ड ऑफ, शर्मिंदा होना। He is ashamed of his behaviour of last night, उसे अपनी कल रात की बदतमीजी पर, अपने कल रात के व्यवहार पर वो शर्मिंदा है, ठीक है, हो शर्मिंदा। रिहा हुआ हो, एक्विट ऑफ, क्लियर ऑफ, किसी को रिहा कर देना, चार्ज से फ्री कर देना, उस पर लगाए गए इल्जाम से मुक्त कर देना। You clear someone of some charge, किसी को आप क्लियर कर देते हैं, चार्ज से मुक्त कर देते हैं, तब आप क्लियर, क्लियर इस अर्थ में हो तब आप ऑफ लगा देते हैं। हो शर्मिंदा रिहा हुआ हो, या फिर बैठ निराश, यहां से यहां तक के सारे शब्द निराश, निराशा के लिए आते हैं। जैसे कॉन्फिडेंट होता है, मुझे विश्वास है तुम्हारी सफलता पर, डिफिडेंट उसका उल्टा हो जाता है, है ना। Somebody is diffident of his success, disappointed of something, है ना। डेस्पेयरिंग, डाउटफुल, ड्यूबियस। ड्यूबियस मानी भी वही होता है, संदिग्ध, है ना। सफलता पर आपको विश्वास होता है तो आप कॉन्फिडेंट लगाते हैं, और संदेह होता है तो आप ड्यूबियस लगाते हैं। हो शर्मिंदा रिहा हुआ हो या फिर बैठ निराश, कम पैसों में काम चलावे। आपको कहना हो मेरे पास पैसे की कमी है, I am short of money these days, ठीक है, शॉर्ट ऑफ लगाते हैं। हो शर्मिंदा रिहा हुआ हो या फिर बैठ निराश, कम पैसों में काम चलावे, रखे हृदय में खौफ। एफ्रेड और फियरफुल के बाद आप ऑफ लगाते हैं। He is afraid of bathing, उसे नहाने से डर लगता है, है ना, उसे एब्ल्यूटोफोबिया है। फोबिया होता है डर, एब्ल्यूटोफोबिया होता है नहाने से डर। जो दीपावली के बाद सीधे होली पर ही नहाते हैं, नहाने से डर लगता है। किसी को ऊंचाई से डर लगता है, किसी को अंधेरे से डर लगता है, बहुत सारे फोबिया होते हैं। तो एफ्रेड और फियरफुल दोनों के बाद आप ऑफ लगाते हैं। रखे हृदय में खौफ, यदि छुटकारा पाना हो तो काम में आवे ऑफ, ये गेट रिड ऑफ, छुटकारा पाना। वह अपनी पत्नी के रिश्तेदारों से छुटकारा पाना चाहता है, तो he wants to get rid of his wife's relatives, ठीक है। तो इतने सारे वर्ड्स हैं जो इन छह लाइंस में आपने कवर किए हैं। मरे जले रहे सावधान, रखे शौक और मान, शेखी मारे दोष लगावे, चढ़ती खूब थकान। वंचित रहकर करे तमन्ना, हो मन में विश्वास, हो शर्मिंदा रिहा हुआ हो या फिर बैठ निराश। कम पैसों में काम चलावे, रखे हृदय में खौफ, यदि छुटकारा पाना हो तो काम में आवे ऑफ। तो आइए कुछ सेंटेंसेस के माध्यम से इन्हें और क्लियर करते हैं। तो ये सेंटेंसेस आपके देखिए इसी दोहे पर आधारित हैं। मरे, ही डाइड ऑफ न्यूमोनिया, उसकी मृत्यु न्यूमोनिया से हो गई। जले, women are often envious of other women, महिलाएँ अक्सर दूसरी महिलाओं से जलती हैं। मरे जले, रहे सावधान, be aware of sycophants. Sycophants होते हैं ऐसे चापलूस जो अपने फायदे के लिए आपके साथ लगे रहते हैं और आपको पूरी तरह से चूस कर भाग जाते हैं। Sycophants, be aware of sycophants, चापलूसों से सावधान। I am fond of Sufi music, I am fond of Sufi music, मुझे सूफी म्यूजिक का शौक है। करे शौक और मान। I am proud of being with you, मुझे आपके साथ होने पर गर्व है।
She always keeps boasting of her affluent relatives. वो हमेशा अपने पैसे वाले रिश्तेदारों की सेखी मारती रहती है। रखे शौक और मान, शेखी मारे, दोष लगावे। Don't blame him of this theft. उस पर इस चोरी का इल्ज़ाम मत लगाओ। दोष लगावे, चढ़ती खूब थकान। She gets exhausted of cleaning her house. वो अपना घर साफ करते करते थक जाती है। वंचित रहकर करे तमन्ना हो मन में विश्वास। These people are deprived of a good supply of clean water. ये लोग स्वच्छ पानी की सप्लाई से भी वंचित हैं, इन्हें स्वच्छ पानी भी पीने को नहीं मिलता। Everybody is desirous of an easy going life. हर कोई चाहता है, हर किसी की इच्छा होती है, हर किसी की तमन्ना होती है कि हमारी ज़िंदगी इजी गोइंग हो, बड़ी मज़े में कटे। हो मन में विश्वास, I am hundred percent sure of your success. मुझे तुम्हारी सफलता का सौ प्रतिशत, एक सौ प्रतिशत भरोसा है। हो शर्मिंदा रिहा हुआ हो। He was acquitted of the charge of murder. Charge मतलब इल्ज़ाम, उसे मर्डर के इल्ज़ाम से रिहा कर दिया गया, रिहा हुआ हो। या फिर बैठ निराश। We should not be diffident of our failures. हमें अपनी असफलताओं से नहीं निराश होना चाहिए। कम पैसों में काम चलावे। I am short of money these days, nowadays. आजकल मुझ पर पैसे की तंगी है। रखे हृदय में खौफ। Great people are never afraid of death. महान लोग कभी भी मृत्यु से नहीं डरते हैं। और यदि छुटकारा पाना हो तो काम में आवे of get rid of such flatterers. ऐसे चापलूसों से छुटकारा पाइए। तो ये थी हमारी आज की क्लास। ये दोहा था जिसके माध्यम से हमने बहुत सारे शब्द आज कवर किए हैं। तो आज की क्लास हमारी यहीं कंप्लीट होती है। अगली वीडियो में जल्दी मिलेंगे।